दिल्ली में भारा जोडो यात्रा के दोरान राहूल गांदी की शुरक्षा में कॉंगरेस में सेंद लगने का दावा किया है। कॉंगरेस ने कहा कि दिल्ली में 24 दिसंबर को भारा जोडो यात्रा की पुलिस राहूल गांदी के इर्दगेट भीड को नियंत्र कर गेहरा बनाने में नकाम रही जबकि उन्हें जैट प्लस ट्रेणी की शुरक्षा प्राप्थ है। पार्टी के संगठन महासचीब केसी वेडू गोपाल ने पत्र में यह आग्रे भी किया कि अब आगे पंजाब और जम्मो कश्मीर जैसे संवेदनशिल राज्यों में राहूल गांदी और यात्रा की शुरक्षा के पुक्ता इंजाम किये जाए। उन्होंने कहा कि दिल्ली में 24 दिसंबर को उस्ति यह हो गए थी कि कॉंग्रेस कारिकरता और भारत जोड़ो यात्रा के लोगों को राहूल गांदी के आसपास घेरा बनाना पड़ा। उन्होंने पूर प्रदान मंत्री इंद्रा गांदी तता कुछ अन्य कॉंग्रेस नेताओं की अतीत में हुई हत्या का भी उल्लेक किया और कहा कि सरकार को प्रतिशोध की राजनीती में नहीं पढ़ना चाहिए तता कॉंग्रेस नेताओं की पूरी शुरक्षा सुनिश्च कराई कॉंग्रेस नेता ने लिखा है कि तीन जनवरी से रावुल गांदी की यात्रा पंजाब और जम्मु कश्मेश जैसे संविद्शिल राज्यों में प्रवेश कर रही है ऐसे में उन्हें और साथ चल रहे भारत यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए वहीं म अपने मीडिया के माध्यम से प्रयास कर रहे हैं वे सफल नहीं होंगे